तो करंट के टॉपिक में आज क्या डिस्कस करने वाले हैं हम लोग? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, चलिए देखिए क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला टॉपिक है कि यूपी के फर्रुखाबाद में जेल का खाना को मिला five star F S S A I rating. याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कहाँ? फर्रुखाबाद की जेल में। कहाँ की जेल में? तो फर्रुखाबाद की जेल में, यूपी के फर्रुखाबाद की जेल में जो भोजन दिया जा रहा था उसको फाइव स्टार मिला है, फाइव स्टार रेटिंग मिली है, है ना? कितनी? Five star, five star rating मिली है। याद कर लेना इसको, याद कर लेना। यूपी के फर्रुखाबाद जिले के फतेहगढ़ सेंट्रल जेल में बंद करीब ग्यारह सौ से अधिक कैदियों को परोसे जाने वाले भोजन की क्वालिटी ऐसी है कि इसे भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के द्वारा, किसके द्वारा? भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के द्वारा फाइव स्टार की रेटिंग प्रदान की गई है। कौन सी? फाइव स्टार की रेटिंग प्रदान की गई है। क्लियर है? याद रखना। और ये प्रमाण पत्र अब कब तक वैलिड रहेगा? तो इसको कौन सा प्रमाण पत्र दिया गया है? ईट राइट सर्टिफिकेट। जो ईट राइट सर्टिफिकेट है वो दे दिया गया है। किसको? फर्रुखाबाद। क्लियर? क्लियर है? और ये प्रमाण पत्र इसका कब तक वैलिड रहेगा? दो हज़ार चौबीस तक। तो याद रखना, कहाँ के जेल के खाने को फाइव स्टार रेटिंग दिया गया? फर्रुखाबाद जिले में। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक भैया, नेक्स्ट। अगला है छत्तीसगढ़ का उनतीसवां जिला कौन सा? तो बना मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। याद रखिएगा, भूपेश बघेल ने कहाँ के? तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने राज्य में कितने जिले कर लिए? उनतीस जिले। क्या नाम रखा है? मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी का शुभारंभ किया है। इसमें काटा किसको गया है? तो किराज नांदगांव को, जो कि बहुत बड़ा जिला था। इसमें क्या है, मुख्यालय में पहुंचने तक बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, उसी को काट करके क्या कर दिया गया है? छोटा कर दिया गया है। उसी को काट करके क्या किया गया है? छोटा कर दिया गया है। मेरे साथियों, ये जानकारी किसने दी? तो ये जानकारी मिली है वहां के सीएम किससे? भूपेश बघेल जी ने। तो आप कुछ नहीं याद करना, खाली याद करना है कि छत्तीसगढ़ में कुल कितने जिले हो गए? उनतीस जिले हो गए। कितने? तो छत्तीसगढ़ में हो गए भैया उनतीस जिले, ट्वेंटी नाइन डिस्ट्रिक्ट हो गए। कहाँ? छत्तीसगढ़ में। कितने जिले? ट्वेंटी नाइन, उनतीस जिले हो गए हैं। कहाँ? तो छत्तीसगढ़ में उनतीस जिले हो गए। क्लियर है एकदम? इतनी बात समझ आई? बोलो भाई। अगला पॉइंट देखिएगा, नेक्स्ट। देश की पहली नेजल वैक्सीन को आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मिली मंजूरी। ठीक है, कैसे आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी मिल गई है? याद रखेंगे ना, किसके लिए बनाई गई है? तो कोविड के लिए बनाई गई है जो पहली नेजल वैक्सीन।
इसको डीजीसीआई ने क्या दे दिया है? अपनी मंजूरी प्रदान कर दी है, अपनी मंजूरी। नेजल मतलब जानते हो, नाक के रास्ते से डालने वाली। कैसे? तो ये नाक से दिया जाने वाला टीका होगा। किसके रास्ते से? नाक के रास्ते से दिया जाने वाला टीका होगा। याद रखेंगे ना एकदम, बिल्कुल याद रखेंगे मेरे साथियों, एकदम याद रखेंगे, है ना। तो हमारे यहाँ नेजल वैक्सीन बना ली गई है, नेजल वैक्सीन। क्लियर है? इतनी बातें सबको समझ में आ गई हैं मेरे साथियों? एक बार बोलो, बताओ भाई, बोलो, समझ आया? मेरे प्यारे साथियों, ईबीएस का बैच चल रहा है, सभी लोग ज्वाइन करें, जरूर से जरूर ज्वाइन करें मेरे साथियों। कौन सा बैच?